तो गुरू लोग बोडर टू आने वाली है 23 जनवरी 2026 को और इस मूवी का में लीड होने वाला है वरुन दवन 1997 में एक मूवी आये थी बोडर मेरे ख्यालत से सबी determination के अंदर मतलब हर एक इंजिएन के अंदर जश्वा अगे अपने देश को लेके और इस मूवी देखने के बाद तो लोग सटीज देवल के फैन हो गय'tे आगा देश पर घर देश्य को लगो देक्ञाग आए तो यह यनवरी दोजार चप्रक और इस मूवी का मेंड लीड होने वाला रून द्वन मजागता भाई अपने शनी पाजी को रिप्लेस कर सकता है क्या यह बात बेहन के लोडे ये तो सचे के सनी पाजी को कोई रिप्लेस नहीं कर सकता मगर ये भी सचे के वरुन दवन बोड़ा 2 में आ चुका है हाँ बोड़ा 2 के अनाउंस्मेंट हुई थी वरुन दवन के डायलोग से जो सुनने में इतना जादा अच्छा लग नी रहा क्योंकि वरुन दवन पर ऐसा सीरेस रोल जासता नहीं है ये लोकों का कहना है मगर यकिन मानो गुरू वरुन दवन भी अच्छा एक्टर है अगर उसको सही स्क्रिप मिली जाये तो बदलापुर में तो तुम्हें देखा योगा उसका रोल कैसे था हमें वैसे वरुन दवन देखनों का मिल सकता है बोर्टो में देखो गूरु यह तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है वरुन दवन के ऊपर क्यूकि अब वरुन दवन को कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा आई शुमान खुराने को रिप्लेस करके आया बंदा तो कुछ ना कुछ करके दिखाने पड़ेगा और पब्लिक यह न बोल दे कि आई शुमान खुराने ही बैस था यार गुरू लोग बोडर टू कोई नोर्मल मुवी नहीं है अब बहुत जादा ध्यान से काम क बड़ेगा मुवी पर क्योंकि यह मुवी आइकोनिक बन चुकी है आज के टैम पर लोग इस मुवी को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं सिर्फ इस वजए से क्यूंकि इसमें जो करक्टर दिखाया था था उन्हों दिल जीता था उस टैम पर चलो वेट करते के और कौन-कौ दो मुवी आदा बाय बायाे